शेयर मार्केट की ग्रीन कैंडल देखकर खुश होना लाजमी है दोस्तों। क्यों ना खुश हो, इतने दिनों बाद तो एक मौका मिला है प्रॉफिट बुक करने के लिए, और जिस जिसने भी इंतज़ार किया उसका फल देखिए अभी कितना अच्छा मिल रहा है। जो ट्रेडर हैं वो तो आज माला माल होंगे दोस्तों। आज का ग्रीन कैंडल देखकर ज़्यादा खुश ना हो दोस्तों, एक मौका मिला है प्रॉफिट बुक करने के लिए। और ये सेक्टर हम आपको कल ही बताए थे, bank sector, PSU bank sector, private bank, PSU bank और real estate sector, reality estate, realty stocks, चाहे कोई भी स्टॉक तो दो नहीं तीन हमने कल ही आपको बताया था। तो आज प्रॉफिट बुक करना लाजमी है, कुछ पैसा आना भी चाहिए दोस्तों, क्योंकि कुछ कुछ स्टॉक जो है लेने के लिए इंतज़ार कर रहे हैं, उसको जिसमें प्रॉफिट हो रहा है उसको अपनी निकाल कर तिजोरी में रखिए और जो अभी बताने जा रहे हैं उसको खरीदने की तैयारी कर लीजिए, क्योंकि ये स्टॉक आपको 340 रुपया का ये target intraday Tech Mumbai M B A B K Singh की सॉफ्टवेयर पर आया है। अगर आज जिसमें प्रॉफिट बुक कर रहे हैं उस प्रॉफिट बुकिंग के साथ जितने अमाउंट आ रहा है आप ले लीजिए। S T L tech, Sterlite technology limited, ये कम्युनिकेशन सेक्टर का फाइबरिंग का, फाइव जी का फाइबरिंग का काम करता है, जो बहुत बढ़िया और फंडामेंटली वेरी स्ट्रॉन्ग। इसके जितने भी डायरेक्टर हैं काम करते हैं, ये कंपनी काम करती है क्योंकि ये काम करने आई है दोस्तों। एक नहीं दो लाइन मैं सुनाना चाहता हूँ किसी भी स्टॉक के लिए, और कुछ ऐसे भी स्टॉक होते हैं जो आपको इस लाइन, इस पंक्ति में आपको मिल जाएंगे। ऐसे शेयर और ऐसे कंपनी और ऐसे स्टॉक से सावधान रहना चाहिए। बहुत बढ़िया, बहुत अच्छी लाइन मैं बता रहा हूँ। गाय घास खाकर भी दूध देती है दोस्तों, गाय घास खाकर भी दूध देती है, लेकिन वही दूध सांप पीता है तो भी जहर ही उगलता है। तो हमारे देश में भी कुछ ऐसे लोग हैं जो खाते तो यहाँ हैं, दूध पीते तो हैं सांप की तरह, और जब वो किसी को कहीं भी अगर टच भी करता है तो जहर ही उगलते हैं। ऐसे देशद्रोहियों और राष्ट्रद्रोहियों से सावधान रहिए। आसपास ऐसे लोग अगर आपको मिलते हैं तो उनको सबक सिखाने की ज़रूर सोचना चाहिए, इसलिए कि हमारा भी एक कर्तव्य है। हम जिस देश में रहते हैं उस देश की पूजा करनी चाहिए और यही हमारा, चाहे वो कुरान हो, बाइबिल हो, गीता हो या रामायण हो, कहीं भी अगर लिखा हो कि जिस देश में, जिस राज्य में, जिस घर में रहते हैं उसमें उसकी पूजा करनी चाहिए, उसकी बड़ाई करनी चाहिए, न कि उसमें छेद करना चाहिए। ऐसे शेयर भी हैं, ऐसे स्टॉक भी हैं दोस्तों, मैं आपको बता रहा हूं कि ऐसे शेयर मैं जो नाम लेने जा रहा हूं, इस तरह के स्टॉक्स और इस तरह के कंपनियों को कभी भी एक रुपया एक शेयर भी नहीं खरीदना। ज़िंदगी बर्बाद कर देती है। कैसे लोगों को, नए लोगों को, हमारे जैसे लोगों को, हमें भी बर्बाद किया, लेकिन हम वो जो नुकसान किए हम आपका नहीं होने देंगे। ये हमारा प्रण है और इसीलिए हमने चैनल भी बनाया दोस्तों। कभी भी उस स्टॉक को नहीं खरीदिए जो मार्केट में उसका सामान दिखता ही नहीं है। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।